है गाइज इसे विजल कुमार सेन एंड यो वाचिंग मुझे विजल कुमार सेन यूट्यूब चैनल सो आप मैंसे किसी ने मेरे को पूछा था की ट्रिपल ई और इसी में क्या डिफ्रेंस है और हमें क्या चूज करना चाहिए उस पर हम बात करेंगे देखो भाई इसमें हम कि किसी और इसी और उनज को में इंवाल नहीं करूंब मिल कॉंसा ब्रीक साकते हुए कि स्मछ मं और ऑर बैटर होगा हम सिर्फ करेंगे दोनों वारे में देखेवरे ऐंए कुछ आपको तो करना पो before choosing the branch because यह आपका लाइब डिसाइड करेगा किस डिर्क्षिन में जा रहे हो maximum chance वही रहता है बात करते हैं कुछ common options हैं जो आप किसी ब्रांच से इसले एक्ट्रिकल में ट्रिपर ली लो या फिर इसी लो दोनों ब्रांच में क्या है कोई से ब्रांच लो आप आप exam दे सकते हूँ for example RRB का examination JE के भी होता है और non-tech के भी यह तो इसमें आप दे सकते हैं एक्ट्रिक अप्सकों स्टेट PSC होता है उसको भी दे सकते हैं आप UPSC EAC मतलब Engineering Services Examination दे शकते हो CSC मतलब जसमें आपका Combined Services Examination मतलब IAS IPS बनते हैं वो दे सकते हो आप IPS banking exam दे सकते हैं और पीएसे इंडिविजवल पीएसे निकलते हैं उसमें एक्जाम दे सकते हो और admission के लिए घर सकते हो दोनों जगा दोनों LGBT है और उसके बाद MBA के लिए दे सकते हो आप एंड यह तो बैसा को मन है आप दोनों में से कोई सब्सक्राइब काम बन जाएगा आप और गेट के थूसे जो पीस मिलेगा लगबक दोनों में सेम स्कूब रहता है यादा डिफ्रेंस खास नहीं है तो बहुत जो ट्रिपली वाले किसके थूसे पर देते हैं इलेक्रिक्यjust इंजनिंग के थूस वेले इसी तो अपने खुद का पना क्या होता है एक्जाम होता है यह इसी आपका मेन मोटा मोटा चीज है कर भाभी साब क्या है कंदिशिण अपλाइए खां आगर बाइस अप्तौप कॉलेज आउप लेग रहे हो आपका का admission किसी top college में हो रहा है आपके entrance exam के थ्रू से तो भाई साब अगर salary की point of view से देखोगे तो भाई साब ECE का ज्यादा salary है as compared to triple E condition apply था और एक condition लेते हैं मालो आप admission ले रो direct admission ले रो तो भाई साब आप ECE से better होगा triple E याद रखना reason क्या है base पर चलते हैं EC branch जो है थोड़ा सा micro level का branch बहुत smaller चीज़ पर हम काम करते हैं और भाई साब triple E branch क्या भाई साब थोड़ा से बड़े बड़े चीजों के पर काम कराया आता है और EC में थोड़ा programming भी रहता है राइट तो भाई साब यह चीज़े है अब देखो भाई साब ध्यान सुनना बहुत important बात है triple E से EC का ज्यादा salary होगा बदा दिया मैंने छोटे कोले से पढ़ रही हो आप तो भाई साब दो चीज़े होता है triple E वाला क्या करता है या तो अपने core branch में जाता है उसके पास एक ही option रहता है EC वाले को बहुत कम chance होता है उसे core branch में अच्छा नोक्री मिलने का वो क्या करता है फिर switch करता है किसमें भाई साब CSC में switch करता है मतलब programming सीखता है और उसका चलाया था कहां पर भाई साब क्या करने के लिए computer science field में IT जॉब ले लेता हो लेकिन IT जॉब में क्या problem होता है IT जॉब में different department है सबसे बढ़िया क्या होता है था भाई साब development होता है जो support में रहता है जो टेस्टिंग में रहता है उनको थोड़ा problem होता है development क्या होता है growth जब अरदस्त होता है उसका जो पांस से दस साल से job कर रहे हैं उनका एक हैना है जो different fields से computer science में switch करें वो बता रहे हैं बात जो मैं आपको बता रहा हूं बात ही यह real experience बाते हैं जो switch करते हैं अपना field right I hope now you are getting me but जो कोई field switch करते हैं कोई IT में उसको development मिलना थोड़ा मुश्कील होता है उनको maximum chance क्या थे मिलना support या फिर जासर टैस्टिंग यह बात को आप समझ लेना तो difference में आपको मैंने बता दिया अब देखो भाई साब और किसी को मालो business करने तो भाई साब दोनों में आपके पास भरपूर लगवक है राइट तो यह difference तो तोड़ा सा difference है लिटिल डिफ्रेंस आपको देखना है तो क्या करना एक बार जिस इस यहां इन्वर्सटी मुझे नहीं पता आप सेलेवस देखे लो साल के आठ सेमिस्टर के सेलेवस कि वाई इसमें क्या सिलेवस में वटेए और उसका आपका इंट्रेस देखो उसका देखो आपका goal मेरे भाई के लास्ट में क्या होता है क्रिकेट में क्या हुआ है क्रिकेट में क्या होते है फहले ऑबर में 20 आगा सब मेरे जितने में देखता हूं, जो successful बंदे हैं, चाहे business में, चाहे job में, वो ऐसा ही planning करते हैं, तो आप थोड़ा सा planning करें, और मेरे साफ से ही जो आपको चीजे थोड़ा सा difference बताया है, यह काम आएगा, कुछ major difference नहीं है, जो मैं आपको बताया है, यही real difference है, खास difference जदा नही है, तो guys, इस वीडियो में इतना ही था, thank you very much for watching this video, like करें इस वीडियो को, दोस्तों जरूर शेर करें, चनल पर नया हो, subscribe करो, background प्रेस करो, और God bless you all, thank you very much, कोई question नहीं नीचे question बूछ सकते हैं, I'll try to help you in that regard also, thank you very much, bye bye, God bless you all, और मुझे मेरा life sentence चाहती हूँ, you can follow me on Instagram, link डाल दिया मने first comment में, bye bye, good bye